जै मातादी मित्रो नवरात्री का पावन व्रत हमारे भारत की कोने कोने में रखा जाता है हमारे जितने भी भाई बंदू है प्रत्येक के घरों में कोई न कोई व्यक्ती नवरात्री के नौ दिनों का व्रत अवश्य ही करता है और जो भी हमारे भाई बंदू 9 दिन का व्रत नहीं कर पाते या माताई बेहने 9 दिन का नहीं कर पाती है तो वो प्रथम व अंति मृट अवश्य ही करते हैं तो माताओ बहनो आज का वीडियो आपके लिए अत्यन्थी महत्पूर्ण है क्योंकि आज की वीडियो में आपको बताने जारे हूँ कि वो कौन सी सापधानिया है जिसका आपको ध्यान रखना है यदि आप अपनी नवरात्रों में वरत रख रहे हैं तो भी वरत नहीं आप रख रहे हो तो भी आपको इन सापधानियों का ध्यान अवश्य ही रखना होगा वो परिवार के सभी लोगों से भी रखवाना होगा तो वीडियो अंतक वध्यान से अवश्य ही देखे प्यारे भाई बेनो, भगवान श्री हर्डी, विश्णों ने जब धर्ती पर अफदार लिया, तो उन्होंने चैत्र नवरात्री में शक्ती की अराधना करी थी, आप भी अपना और अपने परिवार का कल्यान चाहते हैं, तो नवरात्री के नव दिन वर रात में इन साफधा मातरानी की पूजा वा अराधना अपने घरों में करते हैं, जिया दोस्तों इन नौ दिनों में पवित्रता और शुद्धता का विशेश ध्यान रखा जाते हैं, जिया प्यारमित्रों जो भी भाई बंदो शुद्धता वा पवित्रता के साथ इन नौ दिनों में मातरानी क सच्ची दिल से अराधना करते हैं उनके समस्त मनुकामनाएं पुर्ण होती हैं और पवीत्रता से रोग और शोक उत्पन होते हैं जसघर में माँ आदे शक्ती का स्वरूप विराजित हो वहाना करात्मक्तत्व कमजोर पड़ते हैं वे नकरात्मक्ता को सकरात्मक्ता में परिवर्तित करती हैं जी है दोस्तों कठिनाई को भी उनके सम्मक्ष खड़े होने में कठिनता अनुभव होती है तो अब हम आगे बात करने वाले हैं कि वो कौन से कारे हैं जो आपको करने हैं सबसे पहले हम बात कर लेते हैं नौरात्र तो भी सुबह और शाम मा के मंदिर में जाएं वह दीपक रज्वलित करें यदि आपने घर में मंदिर बना रखा है तो वहां पद भी सुबह वह शाम दीपक जलाना बिल्कुल भी ना भूले संबह हो तो वहीं बैट कर मा का पाट करें अनिथा अपनी सुविधा अनुसार पाट अवश्य ही करें मा को जल जरूर चड़ाएं जियां दोस्तों अवरात्री की नौ दिनों में सुबह सुबह एक लोटा कलश आपको जल वहां पर अवश्य ही मातरानी को अर्पत करना है अपनी संबह हो सकता है तो वह नौ दिनों तक आपने कई लोगों को देखा उगा कि वो लोग अपने कार्यों पर भी नंगे पैर जाते हैं कई लोगे नौ दिनों में चपल नहीं पहनते हैं ते संबह हो सकेustग्ज आप ऐसा ना करे ने जी हां दोस्तों नौ दिनों में कहीं यात्रा ना करें क्योंकि हम अपनी मातारानी को इन नौ दिनों अपने घर में बुलाते हैं तो हमें आधर पुर्वक उनका सम्मान करना है उनके साथ ही रहना है अपने घरों में हमी ताला बिल्कुल भी नहीं लगाना है शाम के समय भू की प्रति दिन के आरती भी नहीं होनी चाहिए एकूख ही महत्यπ competitors भी करनावश आती है आपके परिवार परोस shaffi कई भी करन वश या से आप तो उसे आपको चुपाहर बेट करें या फिर कुछ खिला कर ही घर से बाहर बेजें मित्रो जैसा कि अभी मैंने आपको बताया था कि सुबह वश्याम को मंदिर में दिया वश्य ही जलाएं किन्तो यदि आप अखंड जोद जला सकते हैं अखंड जोद प्रजोलित कर सकते हैं तो ऐसा करने से कहा जाता है कि मास्वयम उस घर की रक्षा करती हैं तो यदि संभव हो सकता है, यदि आपके श्रदा हो और आपके पास इतना घी तेल उपलब्द हो तो आप अखंड जोद भी जला सकते हैं, बहुत ही अच्छा, बहुत ही उत्तम माना जाता है, साथी साथ दोस्तों आपको ब्रहमाचारे का पूरा पालन करना है, संभव हो सके तो जमीन पर आप शयन करें, जी हाँ दोस्तों मातरानी के कमरे के बाहरी यदि आप जमीन पर सोते हैं, तो अत्युत्तम माना जाता है, साथी साथ दोस्तों अस्टमी वन नौमी पर विधी विधान से कंजक पूजन करें, और उनके अशिरवाद भी अवशी हैं, कन्याओं आपको बोजन कराना बहुत ही अच्छा बहुत ही उत्तम माना जाता है, यदि आपको कन्याओं किसी भी रूप में नहीं मिल पा रही हैं, आपने बहुत प्रयास करें, फिर भी आप कन्याओं खिलाने के लिए आपको कन्याओं नहीं मिल पा रही हैं, आपको कन्याओं नही इसी दिन कन्या को भूज जरूरी कराना चाहिए इन कुछ चोटी चोटी चीजों को आपको विशेश रूप से ध्यान रखना है साथी साथ दोस्तों इन नौरात्री के नौ दिनों में कोई भी जानवर यदि आपके घर के पास आ करके रुपता है तो उसे भी आप अपने एक विशेश रुप से ध्यान दे कि यदि आप मासमंद्रा का सेवन करते हैं तो इन नौ दिनों में वर्जित होता है तो परिवार के किसी भी सदस्ते को ना ही आप इसका सेवन करने दे ना ही आप स्वयम करें वित्रों ये थी वो कारे जो आपको नवरात्री में अवश्य ही क चाहिए इसके अत्रिक्त भी बहुत सारे कारें दोस्तों यदि आप कुछ और जानना चाहते हैं किसी अन्य विश्य पर जानकारी चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं मैं 100% आपको उसका जबाब दोगी तो प्यारे में तरो वीडियो आगे बढ़ाने से प अपलोड करूंगी तो वो आप तक स्वतर ही पहुत जाएगा इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूले और जानकारी पसंद आते हैं दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दें आप लाइक करोगे तो मुझे पता चलेगा कि आपने वीडियो को पसंद किया वीडियो आपके समझ में आया है कमेंट बॉक्स में जै माता दिल लिखना बिल्कुल भी मत पुलिएगा चले दोस्तों आपका बहुत सारा मैने समय ले लिया वीडियो आगे बढ़ाते हैं अब हम बात करने जा रहे हैं कि न नौ दिनों में आप प्याज लेसन का प्रियोग ना करें साथी साथ कोई भी अन्यवस्तों बनाने जारें तेल को बहुत जादा गरम ना करें बहुत जादा च्छोका ना मारें जहां तक संभो हो नौ दिन तक आप उख्वास करें बहुत अच्छा होता है अगर संभो ना ह तो लेसन प्याज का सिवन ना करें वित्र जैसा कि मैं आपको बताया कि लेसन प्याज का प्रयोग ना करें यह दोस्तों यह तामसिक भोजन की चड़ी में आता है तो पूरा-पूरा प्यास करें कि लेसन प्याज को भी आप छोड़ दे कैची का प्रियोग नहीं करना चाहिए जी है जोस्तों कैची का प्रियोग जहां तक हो सके आप कम से कम करें या फिर बिल्कुल भी ना करें दाड़ी के बाल ना खून वा बाल हमें नौ दिनों तक नहीं कटवाना चाहिए इन चीज़ों का वे आपको ध्यान रखना है घर के बच्चों के भी आपको ना खून नहीं काटने हैं बाल नहीं काटने हैं बड़ों को भी अपनी दाड़ी बाल नहीं बनाना है पूरा पूरा प्रयास करें कि आप कपड़े की कटिंग भी ना करें यदि आप सिलाई का कारे करते हैं तो भी नौ दिनों में वो करने से पचे या आप कपड़ों को पहले ही काट के रख लें किन्तो नौ दिनों में कुछ भी काट छाट ना करें अब सबसे महत्यपुन बाद दोस्तों कि नौरात्री की नौ दिनों में आपको किसी की निंदा नहीं करने चुगली नहीं करनी है जिया दोस्तों वैसे तो हमें ये आम दिनों में भी नहीं करना चाहिए कि तो इन दिनों में आप विशेश रुप से ध्यान रखें जबी भी आप कोई भी व्रत उप्वास करते हैं तो उसमें आपको अनिंदा नहीं करने चाहिए किसी की बुराई किसी का बुरा नहीं करना चाहिए कि पैसा करने से आपको व्रत का फल नहीं मिलता है नौरात्रे की नौत दिनों में आपको मातरानी का गुडगान करते रहना है 24 गंटे चपी भी आप जगे रहते हैं आपको मातरानी का स्मर्ण करते रहना है मातरानी की जैब करते रहना है और जै माता दी जै माता दी पूरी दिन आपको बोलते रहना है मा के मंदिर में अनरहित भोजन प्रशाद अर्पित करें जिहां दोस्तों पूरा पूरा प्रयास करें कि जब आप मंदिर जाते हैं तो कुछ न कुछ प्रशाद अवशे ही चड़ाएं वहां मंदिर वाए हुए लोगों को भी आप फलो का दान कर सकते हैं फलो का प्रशाद भी आप अवशे ही बाढ़ सकते हैं मित्रो नवरात्री के नौ दिनों में आप बाहर से खाना ना मंगवाएं यदि आपके घर में दो या तीन सदस्यों ने वरत रखा हुआ है और एक से दो सदस्यों ने वरत नहीं रखा हुआ है तो उन्हें आप इस्टेश के लिए मना करें कि कुछ भी हो जाए वो बाहर का खाना ना मंगवाएं यदि आपने नौ दिन का वरत किया है और आपके घर में रहने वाला दूसरा व्यक्ति बाहर से मंगाया हुआ खाना खाता है लेसन के आज या तामसिख भोजन करता है तो इस प्रकार से आपका भोज़न भी खंडित हो सकता है क्योंकि पूझा में वो भी आपके साथ शामिल होता है तो आपको पूरा-पूरा प्रयास करना है कि घर में जितने भी व्यक्ति ती हैं तो पुरा पुरा प्रयास करें कि उन्हें समझा करके ही आप बात खतम कर दे यदि अपने मातरानी का वुरत किया है तो आपको भूल से भी अपनी कन्याा को नोरातरे के نौ दिनों नहीं मारना है इस्वेश्ट अभी आपको ध्यान रखना है बड़ों का हमें सम्मान करना है जो कि बहुत यदिक महत्तपोन है हमारे घर में हमारी जो मा है उन्हें भी हमें मातरानी के शिणी में ही रखना है उनका हमें सम्मान करना है आदर करना है किसी भी प्रकार से नौ दिनों में यदि आपने अपनी माता का अपने घर के बड़े ब आप माली से लेकर आए या फिर घर के आसपास से कहीं से ले ले किन्तु कुछ न कुछ फूल आपको पूजा में अवश्य ही रखने हैं वैसे तो हमारी चैनल पर पहले से एक वीडियो जिसे मैंने बताया है कि किस दिन मातरानी को किस रंग के पुष्प आपको अर्पित करने चाहिए क्या भोग लगाना चाहिए तो वीडियो भी आप चैनल पर जाकर देख सकते हो दोस्तों किन्तु यदि आपको प्रति दिन के हिसाब से फूल नहीं मिल पाते हैं पुष्प नहीं मिल पाते हैं तो जो भी सुविधा हो सके वह पुष्प मातरानी पवश्य ही प्रति कोई भी अगर आपके दरवाज़े पर विक्षा मांगने आता है तो उससे डाट कर ना भगाएं जिहां दोस्तों किसी भी उम्र का विक्ती हो महिला हो पुर्श ओ कोई भी हो यदि आपके दरवाज़े पर न नौरात्री की नौत दिनों में वह वह विक्षा मांगन दें कि उसे आपको डाट कर मार कर नहीं भगाना है मित्रों कई वर क्या होता है कि हम लोग मंदिरों में अच्छा अच्छा दान कर देते हैं हम उन पंडितों को दान कर देते हैं जो कि सक्षमी दिनके पास सारी सुविधाई होती है किन्तु जिसे पास्तों में आवशक्ता हो जो हमारे घर पर हमसे बिक्षा मांगने आता है उसे हम भगा देते हैं और उसके साथ बुरा विवहार करते हैं तो इस चीज का आपको ध्यान देना है कि इस प्रकार का कार्य आपको नहीं करना है तो मित्रो यदि आपको सच में लगता है कि आपके दरवाजे पे आए हुए आपके मदद क्या वशकता है तो जो भी हो सकता है आप अपनी शमता अनुसार उसकी मदद अवश्य ही करें तो मित्रो आज के वीडियो में इतना ही यदि जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा इसका तरिक तक कोई भी जानकारी चाहते हैं त तो मुझे कमें करके जरूर बताईएगा तो आज का वीडियो आन तक देखने लापनों को बहुत बहुत धन्यवाद बहुत जल मिलते हैं मातारानी के नए वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ तो आपका दिन शुब और मंगल में हो नवरात्री के आप सभी को हरदिक शुब कामने जे मातारानी